महराश्ट्र के किसानों के लिए गन्ना एक एहम फसल है जिससे किसानों को सबसे जादा उम्मीदे रहती है गन्ने की अलग-अलग प्रजाती में उर्वरक प्रबंदन करना भी बहुत आवश्यक होता है उर्वरक कब और कितनी मात्रा में डालना है आईए इसके बारे में जानते और समझते हैं महराश्ट्र में गन्ने की किसी भी किस्म को तीन सीजन में उगाया जा सकता है हर सीजन के अनुसार उर्वरकों का संतुलित उप्योग करना किसानों के लिए लाबकारी होता है उससे पहले ये जरूर धियान रखें कि हमेशा उर्वरक का प्रयोग करने से पहले खेत की मिट्टी का परिक्षण जरूर कराएं वो परिणामों के आधार पर ही उर्वरक का प्रयोग करें किन्तु यदि आप किसी कारणवश मिट्टी का परिक्षन नहीं करवा पाएं हैं तो गन्ने की मुख्य फसल इस वीडियो में दर्शाई मात्रा का उप्योग करें दर्प के किसान यदि वसंत यानी जनवरी फरवरी में 86-032 को बोते हैं तो उन्हें इस प्रकार फसल में उर्वरक को का प्रबंदन करना चाहिए बुवाई के समय खेत में प्रती एकड की दर से यूरिया 25 किलोग्राम सिंगल सुपर फॉसफेट 162.5 तथा मियूरेट औफ पोटाश 62.5 किलोग्राम डाले जब ये फसल 8-10 सप्ता की हो जाए तो यूरिया 125 किलोग्राम प्रती एकड की दर से खेत में फिर से डाले बड़ी मिट्टी चड़ाई के समय यूरिया 50 किलोग्राम सिंगल सुपर फॉसफेट 1500 किलोग्राम और मियूरेट औफ पोटाश 25 किलोग्राम को प्रती एकड की दर से खेत में डाले ये उर्वरक उपलब्ध ना होने पर बुवाई के समय 125 किलोग्राम 10-26-26 प्रती एकड की दर से खेत में डाल सकते हैं फसल के 8-10 सपता की होने पर यूरिया 125 किलोग्राम प्रती एकड की दर से खेत में फिर से डाले बड़ी मिट्टी चड़ाई के समय 1026-26 की 75 kg मात्रा तता यूरिया की 25 kg मात्रा को भी प्रती एकड की दर से खेत में डाला जा सकता है तीसरे विकल्प के रूप में किसान खेत में बुवाई के समय 62.5 kg 1919 75 kg सिंगल सूपर फॉसफेट और 25 kg मूरेट ऑफ पोटाश का भी प्रयोग कर सकते हैं जब ये फसल 8-10 सपता की हो जाए तो यूरिया 125 kg प्रती एकड की दर से खेत में फिर से डालें एक अन्य विकल्प के रूप में बड़ी मिट्टी चड़ाई के समय 125 kg यूरिया को भी खेत में डाला जा सकता है यदि पश्चिम महराष्ट्र, मराठवाडा, कुंकन के किसान गन्य की इस किस्म की बुवाई जन्वरी फरवरी में करते हैं तो उन्हें फसल में उर्वरक का प्रबंदन इस प्रकार करना चाहिए किसान भाई बुवाई के समय यूरिया 25 kg, सिंगल सूपर फॉसफेट 175 kg और मियूरेट औफ पटाश 50 kg प्रती एकड़ की दर से खेत में डालें जब फसल 6-8 सप्ता की हो जाए तो किसान फिर से 125 kg प्रती एकड़ की दर से यूरिया डालें जब फसल 12-14 सप्ता की हो जाए तो एक बार फिर से 25 kg प्रती एकड़ की दर से यूरिया डालें गन्ने की फसल में अंतिम बार उर्वरक बड़ी मिट्टी चढ़ाई के दोरान डालें इस समय 100 kg यूरिया, 175 kg सिंगल सूपर फॉस्फेट और 50 kg मूरेट और पोटाश को प्रती एकड़ की दर से खेत में डालें ये उर्वरक उपलब्द नहीं होने पर किसान 125 kg 10-26-26 प्रती एकड़ की दर से खेत में डालें जब फसल 6-8 सप्ता की हो जाए तो किसान फिर से 125 kg प्रती एकड़ की दर से यूरिया डालें फसल के 12-14 सप्ता की होने पर एक बार फिर से 25 kg यूरिया प्रती एकड़ की दर से डालें गन्य की फसल में मिट्टी चढ़ाई के दौरान 10-26-26 की 100 kg मात्रा तथा यूरिया की 75 kg मात्रा को भी प्रती एकड की दर्से खेत में डाल सकते हैं किसान भाई एक अन्य विकल्प के रूप में 75 kg 1999, 100 kg सिंगल सुपर फॉस्फेट तथा 25 kg मूरेट और पोटाश को भी खेत में प्रती एकड की दर्से बुवाई के समय खेत में डाल सकते हैं जब फसल 6-8 सप्ता की हो जाए तो किसान फिर से 125 kg प्रती एकड की दर्से यूरिया डाले जब फसल 12-14 सप्ता की हो जाए तो एक बार फिर से 25 kg प्रती एकड की दर्से यूरिया डाले बड़ी मिट्टी चढ़ाई के समय किसान 75 किलोग्राम, 1919, 62.5 किलोग्राम यूरिया, 100 किलोग्राम सिंगल सुपर फॉस्फेट तथा 25 किलोग्राम मूरेट और पोटाश को भी प्रती एकड की दर से खेत में डाल सकते हैं तो इस तरह गन्ने की प्रजातियों के लिए उर्वरक प्रबंदन किया जा सकता है